सभी भक्तजनों को सप्रेम नमन। भक्तों, आज मैं आपके समक्ष महर्षि पतंजलि द्वारा रचित लोकप्रिय ग्रंथ योग सूत्र के प्रथम अध्याय यानी समाधिपाद के चौंतीसवें सूत्र की व्याख्या करने जा रहा हूँ। यह सूत्र कहता है, प्रच्छर्दन विधारणाभ्याम वा प्राणस्य, अर्थात नासिका द्वारा बाहर वायु को फेंकने और रोकने की जो शक्ति है वह प्राण है। यहाँ पर यह ध्यान देने का विषय है कि जो वायु है जिसको हम लोग फेंकते हैं या जिसको हम लोग भरते हैं, यह जो वायु है यह प्राण नहीं है, बल्कि प्राण का परिणाम है। प्राण तो वह शक्ति है जो कि इस वायु को बाहर निकालती है या भीतर भरती है, वह प्राण है। और चूँकि वह इससे संबंधित है वायु को बाहर निकालने में या भरने में, तो इसलिए इन वायु को प्राण वायु कहा जाता है, क्योंकि प्राण के दम पर ये अंदर आते हैं या बाहर जाते हैं। तो ये कोष्ठ में स्थित होती है और ये विशेष बल के द्वारा आप समझ सकते हैं, एक तरह से हम पूरी ताकत से उसको बाहर निकालते हैं, एक तरह से हम उल्टी करते हैं।
तो ये नासिका के दोनों छिद्रों के द्वारा या मुँह के द्वारा हम लोग इसको बाहर निकाल देते हैं। तो यह प्रच्छर्दन कहलाता है। यानी जो रेचक की क्रिया है वह प्रच्छर्दन है और वायु को बाहर निकाल के वहीं का वहीं रोक देना यह विधारण की क्रिया है। तो इसमें जो प्रच्छर्दन और विधारण, इसमें जो दो शब्द प्रयोग हुए हैं, तो विधारण यानी कि कुंभक, लेकिन यहाँ बाहर निकाल कर रोकने को है तो इसलिए ये बाह्य कुंभक है। तो ये जो बाह्य कुंभक हम करेंगे, रेचक कुंभक करेंगे, हालांकि कई व्याख्याकार जो है यहाँ पर वो पूरी प्रक्रिया को ही इसके तहत मान रहे हैं कि श्वास को भरना, श्वास को बाहर निकालना, श्वास को रोक देना। तो ये रेचक या श्वास को भरना पूरक और कुंभक रोकना, बाहर निकाल के रोक लेना या भीतर वो करके रोक लेना, भर के रोक लेना, तो ये दोनों ही जो क्रियाएं हैं, बाहर निकालना और भरना या रोकना, तो ये सब सब इसके तहत शामिल है। यानी ये प्राण शक्ति के कार्य हैं। तो यहाँ पर मुख्य रूप से मैं यही कहना चाहूँगा, तो ये जो प्राणायाम होता है, जो योग के बहुत महत्वपूर्ण अंग हैं, जो हम लोग आगे चलेंगे तो योग के अंगों में उसके विषय पर चर्चा होगी। इसमें प्राणायाम है, तो यहाँ पर चूंकि प्राण शब्द का प्रयोग किया गया है इसलिए इसका थोड़ा सा विश्लेषण करना अनिवार्य है। प्राण वह शक्ति है जिससे कि कोई भी तत्व किसी क्रिया को अंजाम देता है। यानी जो जीवित व्यक्ति हैं वे ही प्राणित नहीं हैं, जो निर्जीव जिनको कहा जाता है वे भी प्राणित हैं। इस वजह से वे गति करते हैं, किसी क्रिया को अंजाम देते हैं। और जो जीवित प्राणी हैं इसलिए उनको प्राणी कहा जाता है क्योंकि उनमें प्राण शक्ति का प्रवाह हो रहा है, और हो तो निर्जीव में भी रहा है, लेकिन वो उतना स्पष्ट दृष्टिगोचर नहीं होता जितना कि सजीव में होता है।
तो जितने सजीव प्राणी हैं, चाहे वनस्पतियाँ हैं, चाहे कीट पतंगे हैं, चाहे बैक्टीरिया वायरस हैं, चाहे आपके वर्म हैं, चाहे पशु पक्षी हैं या मनुष्य है, ये सभी प्राण के द्वारा संचालित हैं। और जो भी प्राणी अभी जीवित अवस्था में है तो वह श्वास प्रश्वास कर रहा है और उसके भीतर में हृदय की गति का स्पंदन हो रहा है, उसके भीतर में अग्नि क्रिया हो रही है जहाँ पर कि भोजन को तोड़ा जा रहा है, फिर उससे ऊर्जा ग्रहण की जा रही है। अब इसको अग्नि को तोड़ने में या ऊर्जा को ग्रहण करने में, इन सब के पीछे जो शक्ति लग रही है वो प्राण शक्ति है। हालाँकि विज्ञान जो है वह उष्मा को भी शक्ति मान रहा है, वो ध्वनि को भी शक्ति मानता है और विद्युत को भी मानता है, लेकिन यहाँ जो प्राण शब्द है इससे इस ध्वनि को या विद्युत को या चुंबकीय गुण को या पदार्थ रसायन को, इन सबको ही ये नहीं समझना चाहिए, बल्कि इसके अंतर्भूत ये जहाँ से प्राणित होते हैं, यानी ये ये ऊर्जा जहाँ से अपनी शक्ति ग्रहण करती है। यह विरोधाभास का शब्द है, लेकिन ऊर्जा भी यदि कुछ काम कर रही है तो जाहिर सी बात है कि उसको कहीं ना कहीं से शक्ति मिल रही है, प्रेरणा मिल रही है, यानी शक्ति की जो शक्ति है वह जो प्राण है। ऐसा अगर आप समझ पाएंगे तो ही समझ पाएंगे प्राण को, अन्यथा नहीं समझ पाएंगे। इसीलिए प्राण शक्ति पर बहुत सारे शोध होते हुए भी इसमें बहुत अभी कुछ सार्थक सबूत नहीं मिले हैं, एविडेंस में ज़्यादा नहीं मिल पाए हैं। बस ऐसा होता है कि प्राणी मर जाता है तो कहते हैं निष्प्राण हो गया या, लेकिन निष्प्राण कैसे हुआ, आखिर उसमें से क्या चीज़ निकल गई जिससे वो निष्प्राण हो गया, ये समझ नहीं पा रहे हैं। ये ऊर्जा पर प्रयोग कर रहे हैं, प्रकाश पर या ध्वनि पर या उष्मा पर या विद्युत पर, परंतु उसमें से जो निकलने वाली चीज़ है जिसके बारे विषय में कहा जाता है कि बल्कि ये जो प्राण शक्तियाँ, ये जो शक्तियाँ थी उष्मा और ये ये सब ये सब उसमें फिर अलग ढंग से व्यवहार करने लगी, यानी ये मैनेज नहीं होने लगी, इनका इनका जो प्रबंधन है वो छितिर बितिर हो गया।
तो इन, इनको जो मैनेज कर रहा था, जो मैनेजर था, वो प्राण था। जो उष्मा को और रसायन को और विद्युत को, चुंबक को, ध्वनि को, प्रकाश को जो मैनेज कर रहा था हमारे शरीर में, वह जो मैनेजर था वो प्राण था और वही निकल गया। अब मैनेजर को पकड़ना थोड़ा सा कठिन है क्योंकि उसके लिए बहुत और सूक्ष्म उपकरण चाहिए होंगे। तो अभी विज्ञान जो है वह ऊर्जा पर शोध करने में समर्थ हुआ है बहुत हद तक, लेकिन उस ऊर्जा का जो स्रोत बिंदु है वह प्राण है, वहाँ तक अभी नहीं पहुँच पाया। वहाँ तक पहुँचने पर प्राण का रहस्य खुलेगा और फिर प्राण का उपयोग किया जा सकेगा मनोवांछित दिशा में। तो यहाँ पर यह कहना चाह रहा हूँ कि यह जो रेचक क्रिया है, प्रच्छर्दन जिसको यहाँ पर कहा गया है, और धारण करने, विधारण की क्रिया है, रोकने की क्रिया को, तो ये सब जैसे आप जो लोग करते हैं प्राणायाम, जैसे कपालभाति प्राणायाम है या भस्त्रिका प्राणायाम है या नाड़ी शोधन है या अनुलोम विलोम है या भ्रामरी है, तो इन सभी में हम लोग प्रच्छर्दन और विधारण करते हैं, यानी रेचक और कुंभक करते हैं। तो यह जो प्राणायाम की प्रक्रिया है, हम वायु के जरिए अपनी प्राण शक्ति को और पुष्ट करते हैं। वायु को धारण करने की जो शक्ति है वह प्राण शक्ति है। अर्थात जो व्यक्ति जितने समय तक श्वास को अपनी रोक सकता है, इसका मतलब उसकी प्राण शक्ति उतनी ज़्यादा है। अब शास्त्रों में भी इस विषय में बताया गया है कि ये प्राण क्या हैं और कैसे ये जो प्राण हैं ये उत्पन्न होते हैं। ये प्राण एक स्पंदन की तरह है, लगातार इसकी निरंतर इसकी प्रक्रिया चलती रहती है। तो हम लोग के चित्त के दो तत्व मुख्य रूप से बताए गए हैं, एक तो प्राण का स्पंदन और दूसरा उसमें कामना रूपी बीज। जब तक कुछ कामना होगी तभी तक प्राण भी धारण होगा। कामना रहित हो जाने के बाद प्राण धारण नहीं हो सकता।
तो यदि कामना रहित हो गए, उस क्षण के लिए नहीं, बल्कि बराबर के लिए हो गए तो प्राण धारण असंभव हो जाएगा। तो जो ज्ञानी भी हुए हैं तो उन लोगों ने फिर प्राण धारण करने के लिए फिर जो है कोई कामना कर ली। जैसे उपदेश देना है, कुछ लोगों को सिखाना है तो संस्थान बनाना है तो आश्रम बनाना है तो मंदिर बनाना है तो प्रचार प्रसार करना है तो अपने संप्रदाय को आगे बढ़ाना है तो शिष्य बनाना है तो शिष्यों को मदद करनी है। तो ये तमाम तरह के ये जो हमारे कर्म हैं, जो हम ये वासना के द्वारा उत्पन्न है, कामना के द्वारा उत्पन्न है तो ये चित्त का ही एक वह है। भले ही उसने आत्म साक्षात्कार में चित्त का निरोध कर दिया था, परंतु प्राण धारण तभी संभव है जब इच्छा है। यदि इच्छा नहीं है, कामना नहीं है तो प्राण धारण संभव नहीं है, क्योंकि प्राण धारण कर्म के लिए ही होते हैं। और जब हमें अब हम जब हम कर्म से हट गए तो हमारी प्राण शक्ति जो है वो खींच जाती है और खींच के चित्त में स्थित हो जाएगी। वहाँ जहाँ की कामनाएँ हैं, जहाँ इच्छा जन्मती है। तो इच्छा के बीच में चली गई तो फिर चूँकि कामना नहीं थी तो फिर उसको इच्छा को भी प्रकट करने के लिए अब प्राण के सहारे की आवश्यकता नहीं है। तो वह फिर लीन हो जाएगी। तो वह आत्म तत्व में फिर विलीन हो जाती है। ये इसका एक यौगिक कार्य कारण का संबंध जैसा था बताया मैंने। तो जितने भी हमारी इंद्रियाँ हैं, चाहे ज्ञानेंद्रियाँ हैं, चाहे कर्म इंद्रियाँ हैं, इनका सारा व्यापार जो है इन्हीं प्राण शक्ति से ही होता है और मन से ही होता है, विचारों से, इच्छाओं से। और ये दोनों अगर हट गए तो फिर कोई चांस ही नहीं है। और मन का ठहर जाना, कहीं स्थिर हो जाना, वो एक तरह से वहाँ से हट जाना है। मन मन का विलुप्त हो जाना, लीन हो जाना, कहीं पर एक तरह से हट जाना है। तो यदि मन हट गया और प्राण भी हट गए तो फिर व्यक्ति का शरीर धारण करना संभव नहीं हो पाता है। तो मन या प्राण इस तरह योग विधि से भी हटाए जा सकते हैं और प्राकृतिक रूप से जब व्यक्ति की मृत्यु होती है तो हटते हैं। जब अंग भंग हमारे होने लगते हैं, टूटने लगते हैं, अंग बिखरने लगता है तो प्राण शक्ति कमज़ोर पड़ने लगती है। और जब जीने की परिस्थिति कठिन होने लगे तो जीने से मन घबराने लगता है।
और वैसी स्थिति में फिर कामना कमज़ोर पड़ने लगती है, व्यावहारिक परिस्थितियों को देख करके तो उसे प्राण शक्ति क्षीण होने लगती है। इच्छा तो है जीने की, लेकिन हमारी बुद्धि अभी स्पष्ट संकेत देती है कि तेरी इच्छा से क्या होगा, सिर्फ़ तेरे शरीर साथ नहीं दे रहे हैं। तो वो हताश निराश होने लगता कि बुढ़ा हो गया हूँ, दांत झड़ गए हैं, आँखें थक गई हैं, साँसें उखड़ रही हैं। तो अब और फिर इस इस जीवन को जो जो देना था बेहतर दे चुका, तो अब इस जीवन में और क्या धरा है? तो ऐसे में क्या है कि उसे जीने में कोई रास नहीं आता, क्योंकि जो उसकी इच्छाएँ थी अच्छे खाने की वो नष्ट हो गई। अब वो खा नहीं सकता, बढ़िया स्वाद नहीं ले सकता, दांत झड़ रहे हैं, जीभ का स्वाद भी बदल गया है, अब वो बात नहीं है, स्वाद रसेंद्रिय भी कमज़ोर हो जाती है, घ्राण इंद्रिय कमज़ोर आती है, गंध भी कमज़ोर हो जाती है, इसे उसे घी में खुशबू नहीं आने लगती है, फूलों में खुशबू नहीं आने लगती है, उतनी घट जाती है। तो जब सब इंद्रियाँ शिथिल हो रही हैं, सेक्स की इच्छा जागती है परंतु शरीर साथ नहीं दे रहा है, काम वासना जागृत नहीं हो रही है, सुनने की इच्छा, बोलने की इच्छा, सब चीज़ की इच्छा जागती है, परंतु जब साथ नहीं देते हैं ये सब, हमारे कर्मेंद्रियाँ साथ नहीं दे रही हैं तो और ज्ञानेंद्रियाँ भी शिथिल पड़ रही हैं, तो जो प्राण शक्ति है वो खींचनी शुरू हो जाती है। और ये जो स्थूल शरीर से खींच करके सूक्ष्म शरीर में चले जाते हैं, वहाँ सूक्ष्म शरीर में चले गए, सूक्ष्म शरीर से फिर कारण शरीर यानी चित्त में चले गए, जहाँ से प्राण जो है मुख्य रूप से वहाँ उपस्थित थे मन के साथ, चेतना के साथ, तो अब वहाँ पर वे लीन होने लगेंगे। इस तरह से भी हम लोग की प्राण शक्ति खींचती चली जाती है। अब ये प्राणायाम में क्या होता है कि प्राणायाम का मतलब प्राण का विस्तार। जब हम अपने इस प्राण शक्ति को बढ़ा सकते हैं या मनोवांछित दिशा में मोड़ सकते हैं उस शक्ति को, जिस भी सिर की ओर मोड़ना चाहें, आँख की ओर, कान की ओर, जिधर मोड़ना चाहें, गले की ओर, हृदय की ओर, तो मोड़ सकते हैं। तो यह प्राणायाम के साथ धारणा और ध्यान जो है ये दिशा देते हैं। तो उस प्राण शक्ति को हम लोग फिर दिशा देते हैं धारणा और ध्यान में, जिससे हम किसी एक विशेष क्षेत्र को जागृत करते हैं। और जहाँ हम जागृत करते हैं, जहाँ का हम ध्यान करते हैं, वहाँ पर उस सक्रियता हो जाती है, वहाँ पर कामना या आसक्ति ऐसा भी कह सकते हैं कि हो जाती है। लेकिन अगर हमारी कामना है कुंडलिनी शक्ति को जगाने की, कुंडलिनी शक्ति वही प्राण शक्ति ही है, इन सभी शक्तियों का स्रोत बिंदु जो है उसी को कुंडलिनी शक्ति कहते हैं। तो वो प्राण शक्ति ही है। वो प्राण शक्ति जो हमारी है वो सोई हुई है, जो मुख्य प्राण शक्ति है। और जो हल्की प्राण शक्ति है वो थोड़ी सी जागी हुई है, जिस जो जिससे कि हमारा शरीर, हमारी इंद्रियाँ सब कार्य कर रहे हैं। तो जो कुंडलिनी शक्ति है वह ऐसी प्राण शक्ति है जो कि बहुत ज़्यादा प्रभावशाली है, ज़्यादा उसकी हर चीज़ में ज़्यादा है, मात्रा ज़्यादा है, परंतु वह इस्तेमाल नहीं होती है। क्यों इस्तेमाल नहीं होती है? क्योंकि हम लोग को उतना बड़ा लक्ष्य नहीं होता है, उतना जुनून नहीं होता है, उसके प्रति उतना समर्पण नहीं है कि हम लोग उसका प्रयोग करें। हम लोग तो छोटी छोटी चीज़ों में संतुष्ट हो जाते हैं, तो जिसके लिए थोड़ी सी प्राण शक्ति काफ़ी है। तो उतनी बड़ी प्राण शक्ति को जगाने से कोई फ़ायदा नहीं है, क्योंकि शरीर फिर नष्ट भ्रष्ट हो जाएगा, उतनी बड़ी ऊर्जा को शरीर झेल नहीं पाएगा। वह शरीर तभी झेल सकता है, उतने बड़े तनाव को, उतनी बड़ी गर्मी को तभी झेल सकता है जब वह व्यक्ति उस तरह से बहुत से बड़े से बड़े क्षेत्र में काम करने को तैयार होता है तब। तो इसलिए प्राण शक्ति जो है, कुंडलिनी शक्ति सभी की नहीं जागृत होती है, विशेष लोगों की जागृत होती है जो उस तरह के कार्य में जाना चाहते हैं, आध्यात्मिक ऊर्जा को जो जगाना चाहते हैं आत्म विकास के लिए, तब वह शक्ति जो है, प्राण शक्ति हमारे काम में आती है। तो कुंडलिनी शक्ति उन्हीं लोगों के लिए है। और जो लोग इसको सांसारिक अर्थ में प्रयोग करना चाहते हैं वे बहुत बड़े रोगी होकर मरते हैं और कई तरह के तकलीफें झेलते हैं। तो इसलिए ये सब जो आध्यात्मिक शक्तियां हैं ये सिर्फ आध्यात्मिक लाभ के लिए होती हैं और उसको दूर ले जाने के लिए हैं, परमात्मा के साक्षात्कार के लिए हैं, न कि ये जो भौतिक तत्व हैं इनको पाने की कामना वाले। खैर, जो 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 इनकी कामना रखते हैं उनकी जागृत भी नहीं होती है, लेकिन यदि किसी की हल्के से अर्थ में थोड़ी सी जागृत हो गई तो वो ऐसा प्रयोग कर सकता है कभी, अगर उसका इधर ही झुकाव हो गया तो एक्सीडेंट से भी कभी थोड़ी सी जागृति आ जाती है, या कभी किसी संत की कृपा हो जाए, उनके उनका सानिध्य प्राप्त हो जाए तो उससे भी थोड़ी सी जागृति हो जाती है, परंतु वो अस्थायी नहीं होती है। जब वो सांसारिक लाभ के लिए प्रयास करता है तो वो शक्ति पुनः जो है विलुप्त होने लगती है, फिर वापस अपनी जगह पर पहुंच जाती है। तो यहाँ पर यह कहना चाह रहे थे कि यह जो प्राण शक्ति है, जो प्राण है, वो वास्तव में शक्ति नहीं होकर के शक्तियों की शक्ति है वह, ऐसा समझ लें। और ये इंद्रियों में भी प्रकट है, हमारे शरीर में भी प्रकट है, यानी जड़ तत्व में भी है, जिसको जड़ तत्व कहते हैं, वह भी प्रकट है। हमारे श्वास में, हमारे दिल की धड़कन में, हमारे विचारों में, इन सभी में वह प्रकट है वो शक्ति।
और इनके माध्यम से हम श्वास प्रश्वास के माध्यम से हम लोग अपने प्राण शक्ति को कुछ हद तक समझते हैं। तो कुंडलिनी शक्ति जगाने के लिए और प्राण को जगाने के लिए या प्राण को समझने के लिए, महसूस करने के लिए यह ज़रूरी है कि हमारे भीतर जो गतिविधि हो रही है वो किस शक्ति के ज़रिए हो रही है, हम उस शक्ति का पता लगाने की कोशिश करें। हमारे शरीर में दर्द होता है तो वो दर्द कैसे हो रहा है, कहाँ हो रहा है, उसके पीछे कौन सी शक्ति काम कर रही है। जब हम इस चीज़ पर फोकस करते हैं, यानी हम ध्यान लगाते हैं, तो धीरे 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 हमको समझ में आने लगता है। शरीर में तरंगें उठती हैं, दर्द की तरंगें अलग हैं, प्रकाश की तरंग है, ध्वनि की तरंग है। तो इन सब तरंगों को या हम जो देखते हैं दृष्टि की तरंग, वो तो काफ़ी सूक्ष्म होती है। तो उसके पीछे की शक्ति या उसको भी देखना वो कठिन है, तो उसके पीछे की शक्ति को देखना तो बहुत कठिन है। तो जो ऐसा कर सकते हैं, जो इतने ध्यान में लीन हो सकते हैं, उन्हीं की संप्रज्ञात समाधि और असंप्रज्ञात समाधि लगती है। यानी कुंडलिनी शक्ति जब आज्ञा चक्र पर मिल जाती है तो संप्रज्ञात समाधि कहलाती है। तो ये चूँकि काफ़ी बड़ा विषय नहीं हो जाए, इसलिए मैं बहुत ज़्यादा कुंडलिनी शक्ति पर नहीं बोलूँगा, थोड़ा बहुत प्राण के विषय पर ही कह देता हूँ। तो ये उपनिषदों में भी इसका वर्णन है प्राण का, और प्राण को भी एक तरह से ईश्वर ही माना गया है। तैत्तिरीय उपनिषद में कहा गया है, प्राणो ब्रह्मेति व्याजानात् प्राणाध्येव खल्विमानि भूतानि जायन्ते प्राणेन जातानि जीवन्ति प्राणम प्रयंत विषम विशंतिति। अर्थात प्राण को परमात्मा ही जानो, और प्राण से ही सारे प्राणी उत्पन्न होते हैं और इसी में जीते हैं, और जब मरते हैं तो प्राण में ही प्रवेश करते हैं। प्रश्नोपनिषद में बताया गया है कि परमात्मा ने प्राण और रई पैदा किया। स मैथुनम उत्पादयेत रईम च प्राणम च, यानी परमात्मा ने प्रजापति ने उत्पन्न किया एक जोड़ा, रई और प्राण। यानी रई का मतलब आपका तत्व हो गया, जैसे पृथ्वी तत्व है, वायु तत्व है, जल तत्व, आकाश तत्व, ये तत्व हो गए, और प्राण जिससे कि वो कंपन कर सकें, गतिविधि कर सकें। तो यानी ये इस तरह से जीवन शक्ति है। तो एक तो हम जो है व्यष्टि प्राण है, और दूसरा जो है समिष्ट प्राण है, यानी पूरा, पूरे अस्तित्व का जो प्राण है। तो ये पूरे अस्तित्व का प्राण और हमारे, हमारा प्राण जो है, व्यक्तिगत प्राण जो भी होता है तो ये व्यक्तिगत प्राण और पूरे अस्तित्व का प्राण, ये दोनों जो है कोई विच्छेद नहीं है। इनका इनका आपस में बिल्कुल एक तरह से प्रवाह है। ये एक ही है। जैसे कि घड़े में जो वायु है, वही बाहर आकाश में भी जो बाहर जो वायु है, वही वायु है, घड़े में जो वायु है। ये अलग बात है कि घड़े में वायु है तो उसको हम ढक दिए किसी चीज़ से और थोड़ा बहुत उससे निकल रहा है मान लीजिए। तो वो वायु कोई अलग वायु नहीं है तो वही वायु है। उसी तरह से हमारे शरीर में भी प्राण है जो बाहर के साथ संबंध इसी तरह से बनाए हुए हैं, बाहर प्राण से वो वो संबंध चल रहा है और उसी से हमारा ये जीवन चलता है। यानी अगर बाहर के प्राण से हमारा संबंध कट जाए, हालाँकि वो संभव नहीं है कटना, क्योंकि लेकिन एक परिस्थिति मान लेते हैं कि अगर कट जाए तो वैसी स्थिति में हमारे अंदर का प्राण जो है वह हमारे इस स्थूल शरीर को विनष्ट कर देगा। यानी उसको कैद में नहीं रखा जा सकता, कहने का मतलब यह है। तो यह जो प्राण है, यह जानने योग्य है और साधना में इस प्राण के ऊपर ही शोध सबसे ज़्यादा होते हैं, क्योंकि यह सूक्ष्म है, परंतु इतना सूक्ष्म नहीं है कि उसे महसूस नहीं किया जा सके, बल्कि यह एक मध्य है और इसी के ऊपर इसलिए ज़्यादा कार्य होते हैं। इसलिए प्राणायाम बहुत किया जाता है, धारणा की जाती है प्राणायाम के बाद, प्रत्याहार किया जाता है। तो प्रत्याहार हो गया, प्राणायाम हो गया, धारणा हो गया, ध्यान हो गया, इन चारों का समागम होता रहता है और इससे ही फिर जो है हमारा समाधि और उससे आगे वाला काम होता है। अब ये जिन वायु को संचारित करते हैं, ये सिर्फ़ वायु को ही नहीं करते हैं, लेकिन चूँकि वायु को भी इसमें प्राणायाम में तो वायु पर ही ज़्यादा ज़ोर है तो उस अर्थ में ही जो है इनको प्राणायाम कहते हैं, हम लोग प्राणवायु कहते हैं। तो मूलतः वायु जो है वैसे तो दस प्रकार के बतलाए गए हैं गोरक्ष संहिता में, लेकिन हम पाँच प्रकार के जो है मुख्य हैं। तो ये जो दस प्रकार हैं, इसमें प्राण है, अपान है, समान, उदान, व्यान, नाग, कुर्म, कृंकल, देवदत्त, धनंजय, ये हैं। परंतु इसमें प्राण, अपान, समान, उदान और व्यान ये जो हैं ये मुख्य माने गए हैं। और भी भीतर में भी और भी वायु है, जैसे कंदर्प वायु है कुंडलिनी शक्ति में। तो ये सब सब प्राण वायु के ही तहत आते हैं। तो अब इनको कैसे कैसे हम आगे साधना में ले जाएँगे, तो उसके ऊपर फिर तो आगे और चर्चाएँ होंगी।
कुंडलिनी शक्ति के विषय पर भी जो है वीडियो बने हुए हैं और थोड़ा बहुत और भी आगे कुछ होगा तो विशेष मैं चर्चा करता रहूँगा। तो इसका, इस सूत्र का इतना ही तक आज चर्चा कर रहा हूँ। ओम हरि।